हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम आमिर है और आज हम लोग steel roof truss के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले तो what is roof truss. तो roof truss क्या है? रूफ और ट्रस ये दोनों चीज़ अलग है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं रूफ के बारे में आप लोग को बताऊंगा। तो रूफ जनरली दो टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा फ्लैट और एक होता है slope. Flat surface, flat surface मतलब आप लोग जनरली देखते हो आप लोग के घर पे जो टेरेस होगा वो हमारी फ्लैट सरफेस होगी, और फ्लैट सरफेस जो है वो ज़्यादातर आरसीसी का बनता है, रेनफोर्स सीमेंट कंक्रीट का। और स्लोपिंग जो रूफ है हमारा वो ज़्यादातर हमारा, जैसे हम लोग छपड़े बोलते हैं, मतलब गुजराती में इसको छपड़ू के भाई, बराबर, गुजराती में आप बात करवी હોય तो स्लोपिंग रूफ जो हमारा एस्बेस्टो सीमेंट एसी सीट होती है, गैल्वेनाइज आयरन की सीट होती है, जैसे आप लोग को इंडस्ट्री में देखते हो, आपके घर पे भी होगा वो, तो उसके बारे में हम लोग जो होता है वो स्लोपिंग रूफ होता है, तो उसके बारे में हम लोग को पढ़ना है। आज हम लोग को जो पढ़ना है steel roof truss के बारे में। तो steel roof truss मतलब क्या होता है हमारा स्लोपिंग रूफ, तो हम लोग को स्लोपिंग रूफ के बारे में पढ़ना है आज। फिर आगे ट्रस, तो ट्रस क्या है? तो ट्रस ये एक ऐसी चीज़ है जो आप लोग को एस एम वन डिप्लोमा के अंदर एस एम वन जो सब्जेक्ट है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल वन, इसके अंदर आप लोग ट्रस के बारे में पढ़ते हो। बहुत अलग अलग टाइप के ट्रस होते हैं, king post, queen post, hot truss, अलग अलग टाइप के ट्रस आते हैं। तो ट्रस का काम क्या है? तो हमारा जो भी रूफिंग मटेरियल होता है, जैसे कि एस्बेस्टोस सीमेंट का एसी सीट होती है, जीआई सीट होती है, जो भी सीट होती है उसको सपोर्ट करता है, क्योंकि जो हमारा रूफिंग मटेरियल होगा वो हवा में तो रहेगा नहीं, तो इसके लिए उसको सपोर्ट करने के लिए वो नीचे से हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सपोर्ट देना पड़ेगा। तो वो जो सपोर्ट देते हैं जिसको ट्रस बोलते हैं। तो ट्रस क्या है? तो जो भी हमारा रूफिंग मटेरियल वो डिपेंड करता है किसके ऊपर, ट्रस के ऊपर। तो हम लोग को क्या करना है, तो आज हम लोग को डिजाइन करना है ट्रस के बारे में। ट्रस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि ट्रस के ऊपर हमारा रूफ रहेगा, तो ट्रसेस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे आगे। क्लियर? तो ये हमारा हो गया steel roof truss के बारे में introduction है, ये जनरल introduction है। अभी नेक्स्ट चीज, नेक्स्ट चीज मेन है कंपोनेंट्स ऑफ roof truss. क्या है components of roof truss?
Clear? Components of roof truss तो क्या होता है? Components of roof truss मतलब roof truss के अलग अलग पार्ट्स। जैसे कि मैं अभी एक फिगर ड्रॉ कर रहा हूँ, रफली फिगर ड्रॉ कर रहा हूँ। ये हमारा सपोज कि एक roof truss है। क्लियर? तो सबसे पहले यहाँ पे हमारा सपोर्ट्स होता है, क्योंकि वो सपोर्ट्स करेगा वॉल पे या तो फिर कॉलम पे। तो ये जो डिस्टेंस है जिसको हम लोग बोलते हैं स्पान, क्या बोलते हैं इसको? स्पान। फिर हमारा जो जो भी रूफिंग मटेरियल होगा वो यहाँ पे कुछ ना कुछ एंगल बनाता होगा हॉरिजॉन्टल के साथ, तो इसको बोलते हैं अल्फा। और अल्फा मतलब होता है हमारा angle of roof truss. Clear? फिर यहाँ पे ये जो पॉइंट दिख रहा है आप लोग को ऊपर, ये जो पॉइंट है जिसका नाम होता है रीच पॉइंट। रीच पॉइंट मतलब ऊपर का जो टॉप पॉइंट होता है वो। फिर ये जो इंक्लाइन सरफेस दिख रही है आप लोग को, जिसको बोलते हैं principal rafter, PR, principal rafter बोलते हैं जिसको। अभी यहां से ये रीच पॉइंट से लेके ये जो डिस्टेंस है इसको बोलते हैं राइज are, rise are. फिर यहां पे अभी जो मैं बना रहा हूं वो वन टाइप ऑफ ट्रस है। देखो अभी ट्रस में ये हो टाइप का ट्रस बनाता हूं। जनरली हम लोग का जो ट्रस होता है वो हो टाइप का होता है, तो ये हमारा ट्रस है। क्लियर? फिर यहाँ पे ये जो चीज दिख रही है हम लोग को ये, तो इसको बोलते हैं मेन टाई। क्या बोलते हैं उसको? Main tie. फिर ये जो बीच में की जो टाई है वो होता है हमारी सैग टाई होती है। क्या होती है? सैग टाई। टाई मतलब क्या होता है? Tension member. Tension member मतलब जी जो मेंबर पे टेंसाइल लोड लगता है उसको टेंशन मेंबर बोलते हैं, और जो मेंबर पे कॉम्प्रेसिव लोड लगता है उसको हम लोग कॉम्प्रेसिव मेंबर बोलते हैं। क्लियर? अभी हम लोग का जो लोड आता है, जो भी roof truss के ऊपर का जो लोड आएगा वो कहाँ पे लगेगा? तो ये जो पॉइंट दिख रहा है आप लोग को, ये ये सब पॉइंट को बोलते हैं पेनाल पॉइंट। क्या बोलते हैं उसको? पेनाल पॉइंट। और हम लोग का जो भी लोड है वो कहाँ पे लगेगा? आप लोग का पेनाल पॉइंट पे लगेगा। मतलब आपका जो डेड लोड आएगा, विंड लोड आएगा, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे उसके बारे में, वो सब लोड यहाँ पे आएगा आप लोग का। क्लियर? तो ये है पेनाल पॉइंट। फिर एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये ये इतनी चीज़ जो है वो आप लोग को एग्जाम्पल के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, ये स्पान को एल बोलते हैं। क्लियर? ये इतनी चीज़ एग्जाम्पल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग को। आगे जाके हम लोग जब एग्जाम्पल करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर तो आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोग को सभी एग्जाम्पल में काउंट करना है। क्लियर? अभी आगे मैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बोलने वाला हूँ, वो कौन सी है? तो पेनाल पॉइंट्स। पेनाल पॉइंट्स के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो आप लोग को कोई भी एग्जाम्पल होगा उसके अंदर नंबर्स ऑफ पेनाल दिया होगा। तो नंबर्स ऑफ पेनाल का मीनिंग क्या होता है? तो यहाँ पे देखो आप लोग, ये जो चीज़ है एक मिनट देखो ये ए वन टू, तो यहाँ पे मैं नंबर्स दिख रहा हूँ, आप लोग को समझ में आए इसके लिए। वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, यहाँ पे मेरे पास सिक्स नंबर है। तो इस आप लोग को अगर एग्जाम्पल में बोला है कि नंबर्स ऑफ पैनल सिक्स है तो यहाँ पे आप लोग को सिक्स पैनल होनी चाहिए। अगर मेरे पास एग्जाम्पल में ऐसा हो गया कि numbers of total numbers of panel eight है तो आप लोग को यहाँ पे एट पैनल आना चाहिए। अगर मैं क्वेश्चन में दिया होगा आप लोग को कि numbers of panel total numbers of panel ten है तो यहाँ पे आप लोग को टेन पैनल्स आनी चाहिए। तो ये क्या है, पैनल्स है। क्लियर। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोग को आगे जाके काम आएगी एग्जाम्पल्स के अंदर। फिर यहाँ पे ये जो डिस्टेंस दिख रहा है जिसको पीच बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं, पीच। और ये generally one by three to one by five होता है और इसका फॉर्मूला है राइज अपॉन स्पान होता है। क्या होता है, राइज अपॉन स्पान। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो roof truss है ये खाली ये कंपोनेंट्स ऑफ roof truss है, मतलब अलग अलग पार्ट्स है जो आप लोग को एग्जाम्पल के अंदर काउंट एग्जाम्पल के अंदर आप लोग को समझ में आएगा। क्लियर। अभी अभी आगे Types of truss, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया आगे ट्रस बहुत सारे टाइप के ट्रस होता है। एक होता है किंग ट्रस होता है, फिर आपका आता है किंग टाइप का ट्रस आता है, फिर आता है हो टाइप का ट्रस आता है, फिर क्वीन टाइप का ट्रस आता है। मतलब ये सब चीज़ आप लोग को ऑलरेडी पढ़ चुके हो, जो स्पान के हिसाब से बहुत सारे टाइप के ट्रसेस आते हैं, बराबर। अभी मेनली चीज़ मुझे फोकस करनी है तो आप लोग का ट्रसेस कहाँ पे यूज़ होता है, roof truss कहाँ पे यूज़ होता है। तो ज़्यादातर roof truss आप लोग देखेंगे तो जहाँ पे इंडस्ट्री होती है, आप लोग कोई भी इंडस्ट्री में चले जाओ तो इंडस्ट्रीज के अंदर क्या होता है, तो ज़्यादातर हम लोग का जो रूफ होता है वो roof truss होता है, मतलब रूफिंग कवर जो होता है हमारा गैल्वेनाइज आयरन का होता है या सीमेंट का होता है आप लोग। फिर कोई वेयर हाउस में चले जाओ, वेयर हाउस भी जो होता है वहाँ पे भी आप लोग जाएंगे तो roof truss होगा। फिर जो अनाज का स्टोरेज करते हैं हम लोग, गोडाउन्स होता है, वहाँ पे भी हम लोग जो देखेंगे तो roof truss का यूज़ होगा। क्लियर। तो ये एक जगह है जहाँ पे roof truss का यूज़ होता है। दूसरी जगह कहाँ पे यूज़ होता है roof truss, जहाँ पे जैसे कि रेनी एरिया है, बहुत रेन गिरता है, जैसे कि हम लोग देखेंगे बहुत सारी जगह पे ऐसी होते हैं कि जहाँ पे रेन बहुत ज़्यादा गिरता है, तो रेन जहाँ पे ज़्यादा होता है वहाँ पे रूफिंग रूफ कवर जो स्लो रूफ होता है वो हमारा स्लोपिंग रूफ प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि उसका रीज़न है कि वहाँ पे अगर बारिश ज़्यादा गिरेगी तो क्या होगा, पानी स्टोर हो जाएगा। अगर फ्लैट रूफ होगा तो वहाँ पे कुछ ब्लॉक्स हो जाने की वजह से या तो फिर कुछ स्लैब के अंदर कुछ ना कुछ पानी कहीं पे मतलब गिरा होने से क्या होता है, लीकेज हो जाता है। तो स्लोपिंग रूफ इसके लिए प्रोवाइड करते हैं हम लोग जहाँ पे रेनी सीजन बहुत ज़्यादा रेन गिरता है वहाँ पे। फिर जहाँ पे स्नो गिरता है, आप लोग देखेंगे तो इंडिया के अंदर ज़्यादातर हिमाचल प्रदेश के अंदर या फिर जम्मू कश्मीर चले जाएंगे तो वहाँ पे स्नो गिरती है। तो वहाँ पे आप लोग घर देखेंगे तो जो भी घर से वो सब हम लोग के स्लो रूफिंग जो रूफ होता है वो उसका स्लोप ही होता है, तो वहाँ पे roof truss प्रोवाइड करते हैं ज़्यादातर, बराबर। तो ये रूफ roof truss के कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं वो चीज़ है। फिर कहाँ पे यूज़ होते हैं, जहाँ पे लार्ज स्पान रिक्वायर्ड हो, हम लोग को ओपन स्पेस ज़्यादा चाहिए बीच में। फॉर एग्जाम्पल एक एक स्लैब ले लो, ये एक स्लैब है, क्लियर। ये जो स्पान है वो बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ पे एक सपोर्ट आएगा और एक सपोर्ट यहाँ पे आएगा। अगर मैं ये जो स्लैब है वो अगर आरसीसी का बना होगा तो ये अगर स्पान बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो मुझे बीच में क्या करना पड़ेगा, एक सपोर्ट और रखना पड़ेगा, नहीं तो क्या होगा वो यहाँ से डिफ्लेक्ट हो जाएगा, बराबर। तो ऐसी जगह पे जहाँ पे लार्ज स्पान रिक्वायर्ड है वहाँ पे आप लोग को मतलब बीच में जो स्पेस, ज़्यादातर इंडस्ट्री में क्या होता है बड़े बड़े मशीनरीज होती है या या तो फिर गोडाउन्स होते हैं जहाँ पे स्टोरेज ज़्यादा हो, इस ऐसी चीज़ होती है, तो वहाँ पे क्या होता है बीच में जो एरिया होता है वो आप लोग को ज़्यादा यूज़ करना मिले, इसके लिए यहाँ पे क्या होता है आप लोग को roof truss, इसके लिए वहाँ पे roof truss प्रोवाइड करते हैं। तो ये क्या है उसके एडवांटेजेस है। और दूसरे एडवांटेजेस के अंदर दिखते हैं तो आप लोग को ये जो रूफ का roof truss जो होता है वो स्टील का बना होता है, वो जल्दी से आप लोग बना सकते हो, बराबर। फिर उसको एक जगह से निकाल के दूसरी जगह पे भी यूज़ कर सकते हो आप लोग। तो ये सब चीज़ ये एडवांटेज के अंदर आती है। अभी आगे हम लोग बात करेंगे तो दूसरी एक चीज़ बात करेंगे पैनल पॉइंट के बारे में। पैनल पॉइंट, अभी पैनल पॉइंट क्या है, तो यहाँ पे आप लोग अगर मैं ड्रॉ करूंगा तो एक roof truss ड्रॉ किया है मैंने, समझो कि ये एक roof truss है। तो यहाँ पे ये जो बीच का जो पैनल होता है, बीच में जो पैनल होता है जिसको बोलते हैं हाफ पैनल पॉइंट, क्या बोलते हैं, हाफ पैनल पॉइंट। और यहाँ पे जो एंड पे जो होता है उसको बोलते हैं, सॉरी बीच में जो होता है उसको फुल पैनल पॉइंट बोलते हैं और लास्ट में जो होता है उसको हाफ पैनल पॉइंट बोलते हैं। मतलब क्या है, तो आप लोग अगर roof truss है यहाँ पे देखो, इसको मैं बीच में से कट करूंगा तो ऐसा दिखेगा आप लोग को, क्लियर। तो यहाँ पे जो एंड का जो पॉइंट है वहां पे हमारा जो लोड होगा ना वो हाफ लगेगा। मतलब अगर कोई एक ट्रस है जिसके ऊपर टू किलोन्यूटन का लोड आने वाला है तो यहाँ पे एंड पे कितना लोड लगेगा, वन वन ही लगेगा। और बीच में जो होता है वो फुल पैनल पॉइंट है, इसका मतलब ये यहाँ पे आपका जो लोड लगेगा वो फुल लगेगा, क्लियर। इसी तरह यहाँ पे यहाँ पे हाफ लगेगा, यहाँ पे फुल लगेगा, यहाँ पे हाफ लगेगा। अब ये दो हाफ को आप लोग ज्वाइंट करेंगे तो क्या हो जाएगा, फुल हो जाएगा। इसके लिए यहाँ पे ये फुल आएगा, ये भी फुल आएगा, यहाँ पे ये फुल आएगा और ये हाफ आएगा। तो ये पैनल पॉइंट्स हो गए। फिर आगे हम लोग जाएंगे, आगे बात करेंगे हम लोग तो रूफिंग मटेरियल के बारे में, roof covering मटेरियल। अभी roof covering material मतलब क्या, तो हम लोग का roof covering material ज़्यादातर हम लोग देखते हैं तो हमारी एसी सीट होती है, जैसे कि एस्बेस्टोस सीमेंट, सीमेंट मतलब सीमेंट का पतरा। दूसरा होता है जीआई सीट। जीआई सीट मतलब क्या होता है हमारा गैल्वेनाइज आयरन सीट, मतलब हमारा जो गैल्वेनाइज का पतरा होता है वो। फिर आता है हमारा एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम का पतरा मतलब एल्यूमिनियम का पतरा आप लोग देखेंगे तो कहाँ पे यूज होता है ज़्यादातर। एल्यूमिनियम का पतरा आप लोग देखेंगे तो बहुत बड़ी अगर साइट है, कोई साइट पे चले जाएंगे, बड़ा एरिया है, तो उसको कॉर्डन करने के लिए, मतलब आप लोग देखेंगे तो साइट को कॉर्डन करने के लिए कोई आदमी अंदर आ नहीं जाए या तो फिर कोई एनिमल्स अंदर आ नहीं जाए, गिर नहीं जाए, इसके लिए क्या करते हैं हम लोग कॉर्डन करते हैं। तो वो जो कॉर्डन करने के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं वो एल्यूमिनियम का होता है, और एल्यूमिनियम का पतरा जो है वो ज़्यादातर वॉल की तरह यूज़ होता है। फिर आगे जाएंगे तो स्लेट, स्लेट मतलब एक ब्लैक कलर का जो मटेरियल होता है वो फायर रेजिस्टेंट होता है, इसके ऊपर फायर की कोई इफेक्ट नहीं होती है, फायर कोई भी चीज़ की। पर इसका मेन डिसएडवांटेज क्या होता है, वो बहुत हैवी होता है, वेट जो उसका है ना वो हाई होता है, जिसकी वजह से आप लोग का ट्रस की जो डिज़ाइन है वो भी हाई करनी पड़ेगी, मतलब लोड ज़्यादा कैरी करे ऐसा करना पड़ेगा। इसके लिए स्लेट बहुत रेयर केस में यूज़ होता है, ऐसी जगह पे यूज़ होता है जहाँ पे रिक्वायर्ड हो वही जगह पे इसका यूज़ होता है। फिर ग्लास का भी आता है, बराबर। तो फिर ग्लास का भी ये roof truss आता है। बहुत सारे मटेरियल्स होते हैं। ग्लास रूफ अभी आप लोग देखेंगे तो बहुत सारी जगह पे ग्लास रूफ भी यूज़ करते हैं। हम लोग को जो अभी डिप्लोमा का जो सिलेबस है इसके अंदर आप लोग को ये जीआई सीट और एसी सीट इसके बारे में आप लोग को आगे पढ़ने में आएगा। ये सब खाली समझने के लिए है, आप लोग को बहुत सारे मटेरियल मिल जाएंगे वैसे तो roof covering material. फिर हम लोग बात करेंगे लोड के बारे में, लोड्स। तो roof truss के ऊपर कौन कौन से लोड लगेंगे, तो सबसे पहले आता है हमारा डेड लोड। डेड लोड के लिए आईएस कोड है I S eight seven five one nine eight seven part one. ये आईएस कोड है हमारा पार्ट वन डेड लोड के लिए। What is dead load? सबसे पहले डेड लोड क्या है वो समझो। डेड लोड मतलब ऐसा लोड के जो वहां का वहां पड़ा रहेगा। जैसे कि आप लोग फॉर एग्जांपल देखेंगे roof truss के अंदर, तो एक बार आप लोग ने रूफ बना दिया, मतलब सीमेंट का पटरा लगा दिया, फिर वहां से वो हटने वाला नहीं है, बराबर। इस, इसी तरह अगर आप लोग ने कोई एल सेक्शन है, सी सेक्शन है, जैसे ट्रस के बेस पे आप लोग ने ट्रस लगा लिया, फिर वहां से वो हटने वाला नहीं है, तो उसको डेड लोड में गिना जाता है। तो डेड लोड मतलब हमारा मरा हुआ लोड, जिसको हम लोग डेड लोड बोलते हैं। फिर live load, live load, live load मतलब ऐसा लोड, इसका आईएस कोड है I S eight seven five one nine eight seven part two. Live load मतलब ऐसा लोड जो मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे चेंज होता रहता है, उसको लाइव लोड बोलते हैं। उसका दूसरा नाम है इम्पोज लोड, इम्पोज लोड भी उसको बोलते हैं। फिर आता है हमारा तीसरा लोड आता है विंड लोड।
विंड लोड जिसके अंदर कोड यूज होता है I S one I S eight seven five one nine eight seven part three. Part three ये आपका जो लोड है, ये जो I S code है उसका नाम है विंड लोड। और विंड लोड के अंदर क्या होता है, विंड लोड कैलकुलेट करने के लिए ये कोड का यूज़ करना पड़ता है आप लोग को। फिर विंड लोड मतलब हवा, जैसे कि हम लोग आरसीसी के अंदर बात करेंगे तो टेन स्टोरी से अप बिल्डिंग होगी तो उसके अंदर हम लोग को विंड लोड भी काउंट करना पड़ता है। बड़ी बड़ी हाई स्टोरी बिल्डिंग होती है, जैसे कि आप लोग कोई बड़ी सिटी में चले जाएंगे तो सौ हंड्रेड स्टोरी की बिल्डिंग होती है, टू हंड्रेड स्टोरी की बिल्डिंग होती है, तो वहाँ पे आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है विंड लोड। जैसे कि हम लोग नॉर्मल बिल्डिंग के उसके अंदर, नॉर्मल बिल्डिंग के अंदर हम लोग उसको काउंट नहीं करते। फिर आगे आता है स्नो लोड। स्नो लोड मतलब ऐसी जगह पे होता है जहाँ पे स्नो गिरता है, वह वो जगह पे आप लोग का स्नो लोड काउंट होता है। बाकी स्नो लोड नॉर्मल एरिया के अंदर काउंट नहीं करते हैं। तो हम लोग को जो आगे एग्जाम्पल्स के अंदर जो गिनना है वो होता है हमारा डेड लोड, लाइव लोड और विंड लोड। इसको हम लोग एक एक करके आगे एग्जाम्पल्स के अंदर देखेंगे। डेड लोड कैसे काउंट करते हैं, लाइव लोड कैसे काउंट करते हैं, विंड लोड कैसे काउंट करते हैं, और उसके अंदर प्राइमरी कैलकुलेशंस होता है जिसको कैसे फाइंड आउट हम लोग करते हैं। ये सब चीज़ जो है वो आप लोग को आगे कैलकुलेशन में आएगी, तो मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो के अंदर आप लोग को ये आगे आप लोग को लोड कैसे काउंट करना है वो मैं आप लोग को सिखाऊंगा। Thank you.